स्वागत है साथियों GS Online पर हम लोग आज इंडियन ज्योग्राफी का जो परिवहन का चैप्टर था तो उसका हम लोग प्रैक्टिस सेट देखेंगे। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन उत्तर दक्षिण गलियारे पर स्थित है? तो चार विकल्प हैं, इसमें जो सही आंसर होगा वो है आगरा। नेक्स्ट, भारत का तेरहवां प्रधान बंदरगाह किस राज्य में स्थापित किया जाने वाला है? तो ये महाराष्ट्र में है। भारत माला परियोजना से भारत का निम्न में से कौन सा इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र संबंधित है? तो भारत माला जो परियोजना है वो बंदरगाह क्षेत्र से संबंधित है। इसमें जो जितने बंदरगाह उनको आपस में कनेक्ट किया जाएगा। इंदौर से जयपुर को जोड़ने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग का संशोधित नंबर क्या है? एक्चुअली ये एम पी पी एस सी का नंबर है, क्वेश्चन है, तो इसलिए थोड़ा वहाँ डेप्थ में पूछा गया है, लेकिन इसका आंसर होगा 52। स्वर्णिम चतुर्भुज का पूर्वी पश्चिमी गलियारा निम्नलिखित में से किन केंद्रों को जोड़ती है? तो ये जो आपने गलियारा पढ़ा हुआ है, पूर्व पश्चिम गलियारा, तो ये आपका पड़ेगा सिलचर से पोल पोरबंदर को, और जो उत्तर से दक्षिण है तो वो आपका श्रीनगर से कन्याकुमारी को जोड़ता है। छठा क्वेश्चन है, मई 2017 में उद्घाटन किए गए ढोला सादिया पुल की लंबाई लगभग है। तो लंबाई जनरली नहीं पूछी जाती है, लेकिन ये उस समय करंट का क्वेश्चन था तो यूपी कमीशन ने पूछा था। फिलहाल इसका जो सही उत्तर होगा वो डी होगा, 9.15 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऊर्जा गंगा परियोजना के लिए निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? तो ऊर्जा गंगा परियोजना जो है वो इसमें तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, इनको देख लेते हैं, हम लोगों ने पढ़ा भी था इसके बारे में। <clears throat> तो पहली बात तो ये गैस पाइपलाइन परियोजना है, हाँ ये बिल्कुल सही है ऊर्जा गंगा परियोजना। इसको अक्टूबर 2016 में प्रारंभ किया गया था, ये भी सही है। ये ईरान से भारत तक फैली है, देखिए ईरान से भारत तक नहीं फैली हुई है, ये जो है उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के क्षेत्र से गुजरेगी। इसमें जगदीशपुर हालिया और बोकारो धामरा की जो लाइन है उसका कार्य किया जाएगा। तो तीसरा स्टेटमेंट इसमें गलत हो जाएगा, यानी कि एक दो सही हो जाएगा, अर्थात इसका जो बी विकल्प है वो सही हो जाएगा। भारत की प्रथम सौर ऊर्जा युक्त डिब्बों वाली डेमू ट्रेन को 14 जुलाई 2017 को लॉन्च किया गया था। तो ये भी करंट का क्वेश्चन था और यूपी कमीशन ने पूछा था। तो ये मैंने बुक में आपको बताया भी था कि सफदरजंग से सराय रोहिल्ला तक ये शुरू की गई थी। तो ये आपका जो सी इसमें विकल्प है, सफदरजंग रेलवे स्टेशन सराय रोहिल्ला तक था ये, और कहाँ से लॉन्च किया गया था ये सफदरजंग से किया गया था, इसलिए यहाँ पर सी विकल्प जो है सही हो जाएगा। तो थोड़ा करंट का भी ध्यान रखें, जब ऐसे क्वेश्चन आए तो आपसे ऐसे पूछे जा सकते हैं। स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल। तो इसको आपने देखा कि जो भारत के चार महानगर हैं उनको जोड़ने का ये राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है, तो यहाँ पर आपका सी विकल्प सही हो जाएगा। भारतीय रेलवे के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? गलत पूछा है, सही गलत का जरूर ध्यान रखें। पहला विकल्प है संपूर्ण कोंकण तट पर भारतीय रेल का नेटवर्क विकसित हो चुका है।
तो पूछा है कौन सा गलत है, तो लगभग हो चुका है, इसलिए ये सही होगा। हिमालय क्षेत्र में रेलवे लाइनों की सघनता बहुत कम है, बिल्कुल, क्योंकि वहाँ पर पटरियाँ बिछाना इतना आसान नहीं होता है। उत्तर भारत के मैदानी क्षेत्र में रेलवे का नेटवर्क सघन है, क्योंकि मैदानी क्षेत्र है तो ऐसे में रेलवे का जाल बिछाना आसान होता है। और दिया है कि वर्तमान में भारत के पास विश्व का सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है, तो सबसे बड़ा नहीं है, ये आपको पता है कि ये चौथा सबसे बड़ा है, फोर्थ है। भारत जो है, भारत के पास विश्व का चौथा सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है। तो आपका जो डी विकल्प है यही इसमें गलत है, यानी कि आपका आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि पूछा था कौन सा सही नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह ज्वारनाथ यानी कि एस्चुअरी पर स्थित है? तो जब मैं आपको बंदरगाह पढ़ा रहा था तो उसमें मैंने आपसे कहा था कि कई क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे जो उनकी विशेषताओं को लेकर पूछे जाएंगे। तो इसमें जो पूछा है कौन सा एस्चुअरी पर स्थित है, तो कोची जो है, आ, आ, इसमें जो विकल्प दिया गया है कांडला, मार्मागांव, कोलकाता, हल्दिया, तूतीकोरिन। तो इसमें जो मार्मागांव है ये गोवा यानी कि जुआरी नदी पर ये स्थित है, जुआरी के एस्चुअरी पर है। तो मार्मागांव जो होगा आपका वो ज्वारनाथ मुख पर स्थित है। भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है, तो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किसको जोड़ती है? चार महानगर हैं, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, यानी कि ए विकल्प इसमें सही हो जाएगा। भारत में निम्नलिखित में से कहाँ सबसे बड़ा पोत प्रांगण यानी कि शिपयार्ड है? तो विशेषताओं को पढ़ते समय हमने देखा था कि जो कोची है, कोचीन, वो जो है सबसे बड़ा इसका शिपयार्ड है, तो इसका बी विकल्प सही हो जाएगा। <clears throat> Visakhapatnam जो है वो सबसे गहरा है। निम्नलिखित रेल सुरंगों का लंबाई के अनुसार सही और रोही क्रम क्या है? अब ये आपसे बहुत डेप्थ का क्वेश्चन पूछा है यूपी कमीशन ने मेंस में। हालांकि आपको अगर इसमें पता हो कि सबसे लंबी रेल सुरंग कौन सी है तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा। मुझे लगता है कि यूपी कमीशन का पर्पज़ भी यही था जानना। तो पीर पंजाल जो है वो आपकी है, और आप जानते हैं कि जो कारबुदे है, ये कारबुद जो रेलवे सुरंग है एक्चुअली ये जो है आपके महाराष्ट्र में है, और ये कोंकण रेलवे की सबसे लंबी रेल सुरंग है। इसके बाद नाथुवाड़ी भी महाराष्ट्र की है, बर्देवादी। तो इसमें जो आपका पहला विकल्प है वो सही हो जाएगा। पीर पंजाल जो है वो सबसे लंबी रेल सुरंग है। <clears throat> तो जो हम लोग रेल सुरंग पढ़ रहे थे तो उसमें मैंने आपको बताया था कि इलेवन पॉइंट टू किलोमीटर का है इसका लेंथ। अब निम्नलिखित युग्मों पर यहाँ विचार करना है, कुछ राष्ट्रीय राजमार्ग हैं और इनसे जुड़े शहर हैं। तो ध्यान रखना है कि आपको नए वाले से कनेक्ट करना है। इसमें एन एच फोर दिया है, एन एच सिक्स दिया है, एन एच फिफ्टीन दिया गया। तो आपको पढ़ाते समय मैंने आपसे एक बात याद करने को कहा था कि आप समझिए कि जो सम संख्या वाले होंगे वो कौन से होंगे? सम संख्या वाले होंगे आपके उत्तर से दक्षिण।
तो अब देखिए इसमें उत्तर से दक्षिण कौन से हैं, जैसे चेन्नई हैदराबाद उत्तर दक्षिण पड़ सकता है तो सम हो सकता है। मुंबई कोलकाता, क्या ये उत्तर दक्षिण है? नहीं है। तो इसका तो दो तो यानी कि आपको पहले ही गलत मिल गया ना। <clears throat> तो ऐसे भी आप पकड़ सकते हो, अगर आपको नहीं भी याद है तो उत्तर दक्षिण से भी पकड़ सकते हो, क्योंकि उसका तो पूरा पश्चिम है मुंबई कोलकाता, तो उसका विषम संख्या होनी चाहिए थी ना, यहाँ पर जो छः लिखा है, तो ऐसे ही गलत आपको मिलेगा, नंबर नहीं भी याद है तो पता कर लेंगे। अहमदाबाद और जोधपुर देखें तो ये भी उत्तर दक्षिण है, तो उत्तर दक्षिण होगा तो सम होना चाहिए, विषम है, तो देखिए इससे भी आप पकड़ सकते हो। तो नंबर नहीं भी याद है तो आप इसको गलत सही कर पा रहे हैं। तो अब क्या एन एच फोर, तो एन एच फोर आपको पता होना चाहिए कि एक ही ऐसा हाईवे जो मैंने आपको बताया था, एन एच फोर जो था वो अंडमान एंड निकोबार में था। तो अंडमान एंड निकोबार में था, तो अब यहाँ पर चेन्नई हैदराबाद दिया तो ये गलत ही हो जाए, यानी कि इसमें आप देखिए तीन के तीनों गलत हैं। तो ये यूपीएससी का क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन बनाया है, लॉजिकल है। तो देखिए ये डिफ़िकल्ट बिल्कुल भी नहीं था, अगर आप थोड़े से भी जागरूक हैं तो आपको सारा टेबल रटने की ज़रूरत नहीं थी, आपने इनको ट्रेस कर लिया केवल नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट को, सम और विषम को जान करके, और साथ में आपने थोड़ा ध्यान रखा हो कि अंडमान में कौन सा है, तो आपको ये विकल्प सही हो गया, यानी कि आपने ये आंसर जो ये बिल्कुल सही किया है। तो पंद्रह का आपका डी जो है वो विकल्प सही हो जाएगा। कोंकण रेलवे जोड़ता है, तो कोंकण रेलवे किसको जोड़ता है? रोहा से मैंगलोर को जोड़ता है। इसके बाद निम्नलिखित किन दो रेलवे स्टेशनों को जोड़ने वाली रेल लाइन को यूनेस्को ने धरोहर के रूप में मान्यता दी है? तो सिलीगुड़ी और दार्जिलिंग को जो जोड़ती है, ये जो है यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जुड़ा हुआ है। निम्नलिखित में कौन सा तट कोची बंदरगाह से संबंधित है? तो कोची बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो पूरा पश्चिम आप पहले ऐसे याद रखिए। तो अब आप देखिए कि जो कोची बंदरगाह है वो पश्चिम में है, और पश्चिम में कौन-कौन से हैं? तो कोंकण भी है, कन्नड़ भी है और मालाबार भी है। तो उत्तर से दक्षिण अगर आप तट के क्षेत्रों को देखे हो, आपने मेरा मैप को देखा हो लेक्चर, तो मालाबार जो है वो दक्षिणी तट है, केरल का क्षेत्र, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा आपका आंसर मालाबार तट। तो कभी-कभी आपको जो क्वेश्चन आंसर नहीं भी पता रहे और आप थोड़ा सा मैप का लॉजिक लेके चले और जो बातें हैं, इसीलिए कहते हैं कि लेक्चर को सुनना चाहिए, पढ़ना चाहिए, तो आपको आंसर ना याद होने के बाद भी आपको चीज़ें याद रहती हैं और आपका आंसर सही जाता है, क्योंकि इतने फैक्ट कोई याद नहीं रख सकता और आप भी नहीं याद रख पाएंगे, हमें भी नहीं याद रहता, तो इसलिए इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं कि हमें तो सब कुछ याद नहीं होता। भारत के निम्न राज्यों में से किसके प्रांतीय राजमार्गों की सकल लंबाई सबसे अधिक है? तो प्रांतीय राजमार्गों की जब लंबाई की बात कर रहे थे तो उसमें हमने बताया था कि महाराष्ट्र का जो है वो सबसे ज़्यादा स्थान है, उसके बाद गुजरात का है, सॉरी उत्तर प्रदेश का है, तो इसमें उन्नीस का जो डी हो जाएगा वो विकल्प सही हो जाएगा। प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना संबंधित है, तो प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना है राजमार्गों के विकास से संबंधित है। उत्तर मध्य रेलवे जोन क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो मैंने आपको सारे रेलवे जोन पर तो चर्चा नहीं की थी, बट हमने पाँच छः रेलवे जोनों पर चर्चा की थी, जिसमें एनसीआर के बारे में मैंने आपसे बात करी थी। तो जो वर्तमान में प्रयागराज है यानी कि इलाहाबाद, वही एनसीआर यानी कि नॉर्थ सेंट्रल रेलवे का जोन का मुख्यालय है।
राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना से निम्न संबंधित संबंधित निम्न कथनों में कौन सही है? सही स्टेटमेंट पकड़ना है। तो यह दिल्ली, मुंबई एवं कोलकाता को जोड़ता है। तो राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना जो है जोड़ता तो है, ठीक है, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, लेकिन अगर देखा जाए तो चेन्नई को भी जोड़ता है। तो इसमें एक और वर्ड होना चाहिए था, विकल्प में देख लेंगे उत्तर। इसकी कुल लंबाई जो है वो पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस किलोमीटर है। तो ये इसका सही है स्टेटमेंट। उत्तर दक्षिण गरिया गलियारा जो है वो श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है। तो जो उत्तर दक्षिण गलियारा है वो श्रीनगर कन्याकुमारी है, ठीक है, ये भी सही है। जो पूरा पश्चिम गलियारा है वो सिलचर को द्वारका से जोड़ता है। तो देखिए द्वारका से नहीं जोड़ता है, पोरबंदर से जोड़ता है। तो आपका एक तो पहले में एक सिटी छूट गई है पहले स्टेटमेंट में, और चौथे में द्वारका की जगह पोरबंदर होना चाहिए। तो यानी कि पहला और चौथा डाउट वाला लग रहा है, और विकल्प में तीन स्टेटमेंट कोई है नहीं। तो पहला सही हो सकता था, लेकिन चूँकि तीन स्टेटमेंट दिए ही नहीं हैं तो दो और तीन जो है आपका विकल्प सही हो जाएगा। यानी कि जो ट्वेंटी टू का है आंसर जो हो जाएगा आपका दो और तीन बिल्कुल एग्जैक्टली सही होगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह भारत के पूर्वी तट का नहीं? तो हमने आपसे कहा था कि वे पूर्व पश्चिम बहुत पूछा जाता है, तो पूर्वी पश्चिम को इसको आप मैप पर ज़रूर देखें कि कौन सा पूर्व का है कौन सा पश्चिम का है। तो चेन्नई, पारादीप, तूतीकोरिन ये सब पूर्व के हैं। जो कांडला है आपका गुजरात का, तो ये आपको ऐसे ही पता होना चाहिए कि पश्चिमी तट का है, तो यहाँ विकल्प आपका भी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? अब मुख्यालय को लेके पूछ लिया, अगर आपको नहीं पता है, ये यूपीएससी का क्वेश्चन भी है तो थोड़ा फैक्ट है, लेकिन यह है कि हमने आपसे इनकी चर्चा करी थी कि कुछ हम जो मेन मेन है मैंने आपसे कहा था इसको देख लीजिएगा, क्योंकि कोलकाता से संबंधित ही हमने दो आपसे कहा था पूर्वी रेलवे का क्या होगा और दक्षिण पूर्वी रेलवे का क्या होगा, थोड़ा सा इसको ध्यान देने वाली बात है। तो जब उत्तर पूर्व रेलवे आपने ध्यान दिया हो तो गोरखपुर मैंने आपको बताया था, और दक्षिण पूर्व रेलवे की बात जब करी थी तो ये हमने कहा था कोलकाता है, लेकिन ये गार्डन रीच कोलकाता है, भुवनेश्वर नहीं है दक्षिण पूर्वी रेलवे का, है ना। जो भुवनेश्वर है ये पूर्वी तटीय रेलवे का है, तो इसलिए यही आपको गलत यानी कि आंसर तो आपको मिल गया यहीं पर कि जो बी है वही आपका सुमेलित नहीं है। और जो पूर्वी रेलवे का है वो कोलकाता है ही है, जो दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का है वो बिलासपुर है, जो उत्तर पूर्व रेलवे का है वो गोरखपुर है। तो भुवनेश्वर जो है वो किसका है? वो पूर्वी तटीय रेलवे का है। क्योंकि जो कोलकाता वाला है वो ध्यान रखिएगा पूर्वी रेलवे कोलकाता है, और जब दक्षिण पूर्वी रेलवे की बात करें तो गार्डन रीच कोलकाता है, और जब उत्तर पूर्व की बात करें तो गोरखपुर है। तो थोड़ा ऐसे भी पूर्व पूर्व को पकड़ के या पश्चिम पश्चिम को पकड़ के थोड़ा सा थोड़ा सा एक बार प्रयास करेंगे तो ज़रूर आपके आंसर जो हैं वो आपके सही होंगे। दो राष्ट्रीय राजमार्ग कन्याकुमारी श्रीनगर राजमार्ग एवं पोरबंदर सिलचर राजमार्ग जो राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के अंतर्गत निर्मित हो रहे हैं एक दूसरे को मिलेंगे। तो यूपी कमीशन ने इसको केवल फंसाया है आपको, इसमें सीधा सा बात यह है कि उत्तर जो उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम गलियारा है वो कहाँ पर एक दूसरे को क्रॉस करते हैं, है ना। तो ये कन्याकुमारी से श्रीनगर जो है आपका उत्तर दक्षिण गलियारा हो गया, और जो आपका पोरबंदर से सिलचर हो गया या आपका पूर्व पश्चिम गलियारा हो गया, तो कहाँ क्रॉस करते हैं? तो वो जो क्रॉस करते हैं वो करते हैं कहाँ पे किया? झांसी में किया। तो झांसी में करते हैं, ये मैंने आपको स्टेटमेंट बताया भी था।
आपका विकल्प सी सही हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नौ परिवहन यानी कि नेविगेशन और मत्स्य ग्रहण यानी कि फिशिंग में ज्वार भाटा अत्यंत सहायक होता है। <clears throat> तो स्टेटमेंट पे बात करेंगे, पहले पढ़ लेते हैं। इसमें आपको पता करना है कौन सा कथन सही है, जो कि नीचे आपको दिया है कौन सा कथन सही है। फिर है उच्च ज्वार भाटा बड़े जलयानों को बंदरगाह में सुरक्षित प्रवेश करने या निकलने योग्य बनाता है। तीसरा है ज्वार भाटा बंदरगाहों में साधन यानी कि सिल्टेशन रोकता है। और चौथा है कांडला तथा डायमंड हार्बर जो है टाइडल पोर्ट्स हैं, ज्वारीय बंदरगाह हैं। तो चारों में बहुत फंसने की ज़रूरत नहीं है। आप देखिए कि जो ज्वार भाटा है वो आपके नेविगेशन में और फिशिंग में दोनों में मदद करेगा। पानी ऊपर नीचे होगा तो वो दोनों में मदद करेगा। और जो उच्च ज्वार भाटा होता है यानी कि जब बढ़ता है पानी का लेवल तो क्या होगा कि जलयान जो है उनको बंदरगाहों में सुरक्षित प्रवेश करने और निकलने के लिए योग्य बनाते हैं, इसमें भी हेल्पफुल होगा। तो दूसरा भी स्टेटमेंट आपका सही हो जाएगा। ज्वार भाटा बंदरगाहों में सिल्टेशन रोकता है तो बिल्कुल एक जगह पानी इकट्ठा रहेगा, एक ही जगह रहेगा तो सिल्टेशन ज़्यादा होगा और कम ज़्यादा होगा लेवल तो जाहिर सी बात है कि उसको रोकेगा और ये पोर्ट्स के लिए बड़ा अच्छा होता है। तो कांडला तथा डायमंड हार्बर जो है ये ज्वारीय टाइडल पोर्ट्स है, तो कांडला आपको पता ही है, डायमंड हार्बर भी है, तो ये आपको स्टेटमेंट पढ़ा भी था। चारों स्टेटमेंट आपके सही हो जाते हैं। यूपीएससी का क्वेश्चन है और यूपीएससी के क्वेश्चन बहुत लॉजिकल होते हैं। अगर आपको कॉमन सी एक जानकारी है, आपने ध्यान से सुना हुआ है, पढ़ा हुआ है, तो आप उसको कर पाते हैं। तो एक दो तीन चार आपका चारों विकल्प सही हो जाएगा। ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक लंबाई पाई जाती है? अब ये यूपीएससी का क्वेश्चन, यूपीपीएससी का क्वेश्चन है। तो इसमें देखिए, इसमें आपका महाराष्ट्र दिया ही नहीं तो उसके बाद उत्तर प्रदेश आएगा, यानी कि जो डी विकल्प है वो सही हो जाएगा। भारत में सबसे पहले रेल मार्ग तैयार हुआ था तो अठारह सौ तिरपन में हुआ था। कोंकण रेलवे के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो कोंकण रेलवे की बात की जा रही है, कौन सा इसमें सही नहीं है? तो स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं, इसकी कुल लंबाई 760 किलोमीटर है, तो ये सही है, थोड़ा फैक्चुअल है। <clears throat> अगर आपको याद है तो आप पहले ही बता चुके होंगे। 760 किलोमीटर सही है, यानी कि पहला स्टेटमेंट सही हो जाता है। पूछा है हमसे कौन सा गलत है, सही नहीं है। तो यह कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र, केरल राज्यों से होकर गुजरता है। देखिए कर्नाटक, गोवा और महाराष्ट्र से है, केरल नहीं है। तो यहीं पर आपको मिल, मिल जाता है कि जो बी विकल्प है ये आपका गलत है, लेकिन बाकी भी पढ़ लेते हैं। <clears throat> यह एकमात्र ऐसा रेल मार्ग है जो पश्चिमी घाटों को पार करते हुए गुजरता है, तो पश्चिम घाटों को पार करता है, ये भी सही है। जो कोंकण रेल निर्माण कंपनी बनी उसे सार्वजनिक निर्गमों के माध्यम से धन इकट्ठा किया। तो आपका जो यहाँ बी विकल्प है वो पहले मिल गया कि गलत है, तो यही आपका आंसर सही हो जाएगा। कौन सा सुमेलित नहीं है, अब यहाँ विशेषताओं को लेकर के पूछा गया है जो बंदरगाह है आपके, और ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा होता है क्योंकि अक्सर कर पूछा जाता है और यूपीपीएससी का एक फेवरेट सेगमेंट भी है ये, हालांकि पहले का क्वेश्चन है लेकिन अक्सर कर ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं।
तो चेन्नई जो है वो भारत का सबसे गहरा पत्तन बता रहा है, पहले ही मिल गया। तो जो विशाखापत्तनम है वो आपका सबसे गहरा पत्तन है, चेन्नई जो है वो नहीं है, यानी कि सुमेलित नहीं पूछा है तो आंसर तो मिल गया। बाकी भी देख लेते हैं जो सही है। तो कोच्चि प्राकृतिक पत्तन है, सही है। जवाहरलाल नेहरू पत्तन भारत का एक मशीनीकृत पत्तन है, यहाँ पर आधुनिक अत्याधुनिक सुविधाएँ उपलब्ध हैं। कांडला जो है एक ज्वारी पत्तन है, वो आपने देखा ही अभी। तो ये आपका तीन विकल्प ये सही हैं तीनों, अगर आपसे कभी पूछे जाए तो इनको सही में टिक करिएगा। चेन्नई वाले का ध्यान रखिएगा कि जो विशाखापत्तनम है वो सबसे गहरा पत्तन है। कांडला बंदरगाह स्थित है, कहाँ स्थित है? अब लो इतना बढ़िया क्वेश्चन बनाया है, खंभात की खाड़ी में, कर्क रेखा में, कच्छ के रण में, कच्छ की खाड़ी में। अब सब कुछ वहीं का दे दिया, क्या करोगे? तो कच्छ की खाड़ी में है, याद रखना कांडला बंदरगाह। <clears throat> Bharat Bharat की पहली रेलवे लाइन किन स्थानों के बीच कब बनी? तो पहली रेलवे लाइन कब बनी थी? तो अगर ईयर याद है तो, तो भी थोड़ा सा पकड़ सकते हैं, मुंबई से थाने के बीच में। बत्तीस का सी आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यद्यपि रेलवे भारत में सबसे अधिक व्यापक परिवहन साधन है, परंतु स्वतंत्रता के बाद की अधिकांश अवधि में सड़क परिवहन को सर्वाधिक प्रोत्साहन मिला है। इसके निम्नलिखित में से कौन से कारण हैं? तो क्वेश्चन का स्वरूप देख करके ही लग रहा है कि यूपीएससी का क्वेश्चन है ये। तो क्या कारण है कि सड़क परिवहन को सर्वाधिक प्रोत्साहन मिला है? तो पहला देखते हैं, सोचने वाली बात है, रेल परिवहन परिचालन में सस्ता है पर उसकी संबद्ध पूंजी लागत बहुत अधिक है। हाँ बिल्कुल सही है कि एक बार में वो ले तो जाता है आसानी से, लेकिन उसको डेवलप करने में पूंजी बहुत ज़्यादा लगती है, और तो ये भी सही है कि इस वजह से भी सड़क परिवहन जो है आसानी से आप केवल रोड बना दीजिए, काम शुरू हो गया। रेलवे के लिए तो ऐसा नहीं है ना। <clears throat> मानव बस्तियों का भौगोलिक विस्तार इतना अधिक है कि केवल रेलवे से ही परिवहन की सारी आवश्यकताओं की पूर्ति आशा करना वास्तविक नहीं। भाई अभी भी बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जो रेलवे स्टेशन से बहुत दूर है, रेलवे लाइनों से, तो उनके लिए सड़क ही चाहिए। यहाँ की तक कि स्टेशन पहुँचने के लिए भी सड़क ही चाहिए, तो सड़क परिवहन को प्रोत्साहन मिलेगा। फिर कह रहा है रेल परिवहन की तुलना में सड़क परिवहन की प्रति एकक मीटर टन प्रति किलोमीटर लागत सस्ती है। तो भाई जब किराए की बात आएगी तो तब तो एक ट्रक से जो सामान जाएगा और उतने कई ट्रकों के बराबर सामान खुद ट्रक चले जाते हैं ट्रेन से, तो यहीं आपको मिल जाता है कि ये वाला जो है गलत है और ये इस बात का ध्यान रखना है। फिर है रेलवे का स्वरूप अविभाज्य होने के कारण जनता के लिए प्रायः इसका लाभ उठाना उतना सुविधाजनक नहीं होता है जितना निजी कारों, बसों और दोपहिया वाहनों से लाभ उठाना होता है। जाहिर सी बात है कि आपको जो सुविधाजनक है वो रोड के ज़रिए ज़्यादा अच्छा होता है, तो एक सुविधा यानी कि आपको निजी सुविधाएँ अगर लेनी है तो आप उसमें आप रोड Transport को प्रोत्साहित करेंगे। तो इसमें आप पूछा है सही उत्तर का चयन कीजिए, एक दो चार सही है। अब विकल्प में आपका एक दो चार जो है वो सही हो जाता है, तीसरा वाला गलत हो जाएगा, तो यानी कि इसका जो बी आंसर है वो सही हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे तो क्वेश्चन कितना भी बड़ा हो, बड़ा देख करके हट जाना कोई बहादुरी नहीं है। उसको अच्छे से पढ़ना है, उसके बाद समझना है, तब उसको छोड़ना है, तब उस पर निर्णय लेना है कि हम उस क्वेश्चन को करेंगे या नहीं करेंगे। तो इसके बाद अगला जो चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे वो होगा जनसंख्या एवं नगरीकरण। तो इंडियन ज्योग्राफी कंप्लीट होने वाली है, प्लेलिस्ट विजिट करें, वहाँ से आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।